हलो गैस वाल सम बैक टून अधर वीडियो और आज ही सुडियों के लिए चारे पोकी एमेमो और यह एपिसोड नमबर 27 सोने वाला है और मैंने फूल ट्रेनिंग किया है और फूल लेवल अप भी करवा लिया है और इस वाले एपिसोड में हम लोग इलाइट फूर को चलते हैं और इस लड़की से बात करना होगा इससे करते हैं गुड लग बोला यार हमको बहुत बढ़िया थैंक्यू मैंने चार रिजर्ट को पहले नमपर पे रखाए क्यूंकि देखो इसके पास ना आइश टाइप पोकेमोन है तो हम लोग को आसानी होगा और देखते है इसके पास पहला पोकेमोन कोंसे आते हैं भाई पहला पोकेमोन कौनते से लोग जैंगे और उसको पड़ा नहीं आर आवाइट कर ल्याए रहे नहीं बिल्कूल नहीं बिलकुल नहीं भाई कितना डेमिज देगा रहे नहीं यार बहुत दिया चलो दूसरे पोकेमोन को बुलाते है राइचु को यह सम्हाल लेगा राम से इसके पास ठंडर अटाइक है और ठंडर बोल्ड भी साइकिक ज्यादा कुछ मत बिगाड़ना भाई यह बहुत कुछ भी गाड़ा है यार मेरा लेवल भी पहुच जाता है लेकिन बहुत भी गाड़ा है यह यह कैसा पोकेमोन है यार मेरो को पगड़ना चाहिए था यह पिकाचु हार गया लो और इसके बाद बुलाएंगे हम लोग किसको बुलाएं चलो विपिंग बैल को बिलाते हैं यही हरा सकते हैं अब भाई हरा दे यार लिप ब्लेड और यह खत्म चलो और इसका सेकंड बुकमोन कौन सा होगा चलो देखते हैं हमारी पास डिस इडवांटेज है यार एक बुकमोन चले गया हमारा अरे नहीं यार इसके लिए चार भूल जाता हूं भाई यह पोईजन टैप भी है मैं बार बार भूल जाता हूं और यहां पर हमारे चार रिजॉट समा सकता है आराम से और यह खत्म चलो सुपर एफेक्टिव खत्म चलो और इसके बाद कौन सेबोंग आएगा इसका तीन पोकेमोन बचा है अब हमारा भी बचा है और यहां पे भाई थोड़ा दिक्कत करेगा यार चेंज करके देखूं क्या चलो चेंज कर लेते हैं वाटर टैप अटैक मारा तो भाई गडबड़ हो जाएगा इसलिए मैंने चेंज कर लिया और यहां पे हमारा गोल्डग है भाई जिता दे यार एक पोकेमोन तो ले जा लेकिन नहीं ले जा सकता इसलिए मैं यहां पे पोशन मारूंगा और अपने पोकेमोन को रिवाइब करूंगा यह पोकेमोन को यूज करके यह जिता नहीं सकता नहीं इसलिए इसका अडवांटेज भी नहीं है तो कैसे जिताएगा इसको ना मैं पुरा रिवाइब करने में निकाल देता हूं और यहां पे रिवाइब वाला रैचु को करते हैं और इसके बाद हम लोग पोशन मारेंगे अरे भाई कहां से आया यार इसके पास ठंडर बोल्ड भाई लेपरेस क्या सिख रही है यार ठंडर बोल्ड इतना असान है कि अटक को भी सिख रहा है य है आज दर बाई बहुंत अच्छा काम किया गुलड दग मार्खा के और इसके पात बुलाएंगे हम लोग चार रिसाट को क्योंकि यह आयस्टेप पुोकेमोन है न मेरे को जादा नहीं पता यार पूकेमोन के पारे में लेकिन यह आई-च्टेप पूक्यमोन था सहाथ से अरे नहीं यार, नहीं है भाई, सुपर एफेक्टिव मूम नहीं है यार मेरे पास, मेरे को लगा था ये आइस टेप पोक्मोने तो हो जाएगा, लेकिन नहीं हो रहा यार, कैसे करूँ, कैसे हराऊं यार, इसको अब मैं, ये देख वाटर अटेक मार जाएए, सुपर एफेक मतलब, फुल एच्पी होगे, ऐसे बोलना चाहता हूँ, और यहाँ पे ये खतम चलो, अरे नहीं भाई, थोड़ा से पी बचके क्या करेगा, यार, बचा के क्या कर लेगा, यार, लेप्रेस, मर जाता उससे अच्छा, और यहाँ पे ठंडर बोल्ड, और ये खतम चलो, और ये खतम चलो, खतम मुझा एक बार में, अरे नहीं भाई, कौन सा बैरी भाई, क्यों लगाते हो बैरी, हर कोई भाई, बैरी ही लगाता है यार, मेरे को यही पसंद नहीं आता, बैरी क्यों लगाते हो यार, फेर बैटल करो न, और इसका खेल खतम हो चुका है, इसके बाद पोकेमोन आएगा उसको हराना पड़ेगा बस हम लोग को इसको तो इजी हरा देंगे अटैंग मार दे यार बस और यह पढ़ा भाई तगड़ा वाला उसको सुपर्वेक्टिव और यह गया चलो इसी के साथ हमने फर्स्ट इलेट फोर को हरा दिया है और यहां पे हमने फर्स कर दो कर दो कर दो सुपर्वेक्ट।